हेलो दोस्तों, निफ्टी और बैंक Nifty analysis का इस वीडियो पे मैं आप लोगों के साथ मोस्टली ये डिस्कशन करने वाला हूँ कि by the next weekly expiry market कौन सी दिशा पे जा सकते हैं, क्या हो सकते हैं, इसका इंपॉर्टेंट लेवल्स। और इसके लिए मैं एडवांस प्राइस एक्शन थ्योरी यानी कि elliott wave theory and उसके साथ साथ फिबोनाची हार्मोनिक का भी इस्तेमाल करूंगा। और ये हो जाने के बाद आज इंटरडे पे जो भी ये प्राइस एक्शन हुआ इसको निफ्टी का वन मिनट का टाइम फ्रेम पे जाकर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि आप लोग भी कैसे इसको ट्रेड कर सकते थे और इंटरडे पे हमारा जो पर डे का टारगेट रहते हैं 100 पॉइंट्स इन निफ्टी, उसमें से हम कितना कमा सकते थे। और ये सब कुछ हो जाने के बाद पर डे की तरह मैं निफ्टी पे ऑप्शंस पे जाकर डिफरेंट ऑप्शन स्ट्रेटेजी का भी डिस्कशन करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पिछला कुछ दिन का जो वीडियोस है उधर मैंने आप लोगों के साथ डिस्कशन किया था कि मार्केट क्यों इधर से रिवर्सल ले सकते हैं, फिर ये जो फॉल करेगा वो इधर से थोड़ा छोटा मोटा रिवर्सल लेगा, वो सब तो लिया था, चाहे वो वन आवर का टाइम फ्रेम हो या पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम पे। तो अभी इधर से जब मार्केट डायरेक्टली ऊपर ना जाकर ये 886 का जो लेवल मैंने दिखाया था 17,830 या 835 जो कल का वीडियो पर भी मैंने डिस्कशन किया था, तो इसको अगर मार्केट होल्ड कर जाता तो मार्केट इधर से एक रिवर्सल ले सकता था। बट जब मार्केट इस लो को यानी कि जो प्रीवियस डे का लो को मार्केट ने ब्रेक किया तो इधर से हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रिवर्सल लेवल होगा 17,710। ये एज पर फिबोनाची हार्मोनिक मैं बता सकता हूँ। और इससे पहले भी ये जो फिबोनाची हार्मोनिक वाइज मैंने जो टारगेट दिया था, इधर से मार्केट घूम सकते हैं, मार्केट ने घूम गया था। तो चलिए देखते हैं कि इधर से मार्केट अगर नीचे जाएगा तो 17,710 से भी घूम सकते हैं। तो इसीलिए मार्केट पे मैं बहुत शार्पली बियरिश नहीं हूं जब तक ये 17,700 का जो लेवल है इसको मार्केट क्रॉस ना करे। और इसको क्रॉस करेगा जो मैंने पिछले दिन का वीडियो पर भी मैंने डिस्कशन किया था कि 17,200 पर भी मार्केट जा सकते हैं। तो ये दोनों हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल है। बट मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि मार्केट इधर से और शार्पली फॉल करेगा। मेरा एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट आइदर डायरेक्टली इधर से या फिर थोड़ा इधर से थोड़ा नीचे आने के बाद भी ऐसा अप साइड पे चले जाए। ये है मेरा एक्सपेक्टेड लेवल। और ऑब्वियसली मैं जो इससे पिछले दिन भी बता चुका था कि मार्केट जब अप साइड पे जाएगा तो ये वाला जो एसी ट्रेंड लाइन है जो मैंने पिछले दिन ही डिस्कशन किया था, इसलिए आज अलग से ज़्यादा कुछ डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ। तो ये होगा हमारा अप साइड का टारगेट और डाउन साइड पे 17,710 होगा हमारा एक्चुअल टारगेट, जहां से मार्केट रिवर्स कर सकते हैं। उसके नीचे गया तो मैं भी एक शार्प फॉल दिखने को मिल सकते हैं। तो अब इस वीडियो पे मैं आप लोगों के साथ मोस्टली इस चीज को डिस्कशन करूंगा कि आज ये जो फॉल हुआ ये क्यों हुआ, ये 17,830 का जो लेवल है इसको क्यों होल्ड नहीं कर पाया और इसको हम कैसे ट्रेड कर सकते थे। इसको पहले मैं वन मिनट का टाइम फ्रेम पे दिखाता हूँ, उसके बाद ऑप्शन सेलिंग के माध्यम से भी मैं आपको दिखाऊंगा कि आज एक्सपायरी डे पे आप लोग जो लोग ऑप्शन सेलिंग करना चाहते हैं या फिर पर डे उतना मौका नहीं मिलता या फिर सिर्फ एक्सपायरी डे पर ही ट्रेड कर सकते हैं, तो वो लोग भी कैसे प्रॉफिट कमा सकते हैं वो भी मैं आखिरी तक दिखाऊंगा। तो चलिए पहले निफ्टी का वन मिनट का टाइम फ्रेम पे चलते हैं और ये वाला जो फॉल हुआ इसका डिकोड करते हैं। तो अभी हम चले हैं निफ्टी का वन मिनट का टाइम फ्रेम पे। चलिए इधर स्टार्ट कर देते हैं। आज दिन का शुरू में मार्केट अप साइड पे जा रहा था, जैसे कि हमारा एक्सपेक्टेशन भी था कि 886 का जो लेवल था जो मैंने अभी दिखाया उधर से मार्केट अप साइड पे जा सकते हैं, मार्केट जा रहा था। बट इधर आप अगर देखना चाहेंगे जो मैंने पिछले दिन भी आप लोगों के साथ डिस्कशन किया था वो क्या था, वो ये था कि मार्केट जिस दिशा पे तीन वेव पे अगर ऐसे जा रहे हैं तो वो आपके लिए कोई शार्प मूवमेंट उस डायरेक्शन पे नहीं दिखाएगा, यानी कि कोई follow up movement same direction पे नहीं आता। तो आइदर मार्केट क्या करेगा, मार्केट आइदर हो जाएगा ऐसा, यानी कि एक फ्लैट या एक ट्रायंगल बना रहा होगा, मतलब मार्केट पे मूवमेंट होगा ही नहीं लगभग, जो कि एक बॉक्स पैटर्न भी बहुत सारे लोग बोलते हैं, रेक्टेंगल पैटर्न भी बोलते हैं, मतलब दो ट्रेंड लाइन के बीच में ऐसा घूमते हुए नजर आएगा मोटा मोटा मार्केट। और दूसरा एक चीज हो सकते हैं कि मार्केट उल्टी तरफ चला जाए बीआरएस, लेकिन इधर बीआरएस का एक्सपेक्टेशन अभी हम नहीं करेंगे। हमारा एक्सपेक्टेशन जब ये तीन वे पे मार्केट जा रहा है, एक दो तीन, तो हमारा एक्सपेक्टेशन होगा मार्केट ऐसा ऐसा घूमेगा, दैट्स it, इससे ऊपर का कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं रहेगा। तो इधर मार्केट जब अप साइड पे जा रहा था तो मार्केट ने इधर एक एग्जैक्टली ट्रायंगल बनाया, यानी कि ये A B C D and E, तो ये जो है ये एक ट्रायंगल बनाया। तो इधर से इधर तक जो मैं दूसरी कलर से मार्क कर देता हूँ, तो इधर से इधर तक मार्केट जो है ये अगर सपोज कि आपका ए है या फिर आपका डब्ल्यू है, तो ये जो है ये पूरा का पूरा ट्रायंगल है आपका बी और एक्स है, देन ये सी और वाई है। क्योंकि इसको अगर मैं वन टू मानूंगा तो टू पे ट्रायंगल नहीं आ सकता, ओके, तो इसीलिए इसको मैं वन टू मार्क नहीं कर सकता। और शुरू में ये देखकर ही आपको पता चलना चाहिए कि मार्केट इधर से ज़्यादा ऊपर जाएगा नहीं, एटलीस्ट जाना होगा तो एक थोड़ा रिवर्सल लेगा एंड फिर मे भी मार्केट अगर फाइव वेव दिखाएगा तो तब जाकर इधर से मे भी मार्केट अप साइड पे जा सकते हैं। तो इधर से आपको एक न्यूट्रल ट्रेड ही एक्सपेक्ट करना चाहिए था। तो इस न्यूट्रल ट्रेड को एक्सपायरी डेट पे स्पेशली कैसे ट्रेड करते हो चलिए मैं दिखाऊंगा आखिरी पे, लेकिन अभी के लिए मैं इधर से जब इतना सा मूव मुझे दिखा, ये टॉप को मार्केट बनाने के बाद थोड़ा नीचे आ रहे हैं, तो मैं इधर एक्सपेक्ट करूंगा एक न्यूट्रल मूव का, ओके। तो इसको मैं अभी मिटा रहा हूँ एंड now इधर से मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्केट न्यूट्रल रहेगा, क्योंकि मार्केट शुरू में यानी कि कल का ये जो लो है, दिन का आखिरी पे जो लो बनाया था एक छोटा मोटा, उधर से देखेंगे तो तीन वे पे गया। तो इसके बाद मार्केट क्या करेगा, इसके बाद मार्केट ने जो किया वो ये है कि इधर से आई थिंक आपको दिख रहा होगा कि मार्केट इधर कितना वे पे बनाया। मार्केट जब ये फ्लैट बनाते हैं तो फ्लैट का स्ट्रक्चर होता है ना, ऐसे थ्री थ्री पे मार्केट ऐसा चलने लगते हैं, ओके। लेकिन इधर जो मार्केट ने बनाया ये क्या है, ये आपको क्लियरली दिख रहे हैं, वन है, टू है, थ्री है, फोर है एंड फाइव है, ओके।
ये जो है ये one two three four five, तो ये पांच सब वेव पे मार्केट नीचे आया। तो जब पांच सब वेव पे मार्केट नीचे आते हैं तो इसका मतलब एक ही है कि ये जो है ये आपका ए और वन हो सकते हैं, डब्लू नहीं होगा क्योंकि डब्लू तीन वेव पे नॉर्मली बनते हैं। तो ये जो है ये आपका ए और वन है, ये जो है ये में भी आपका टू और बी होगा, एंड then ये थ्री और सी के लिए मार्केट शार्पली नीचे आ सकते हैं, राइट। और इसका टारगेट क्या होगा I think आप सबको पता है कि वेव थ्री जो होगा वो वेव वन का 100% का लेवल तक ही, कि वेव थ्री जो होगा वो वेव वन का 161% तक जाते हैं। तो इधर चलिए देखते हैं कि ये 161% जो कि 17,778 है उधर जाते हैं कि नहीं। तो इधर से जब ये पांच सब पे नीचे आया, इसके बाद चाहे इधर हो, इवन ये जब रेड कैंडल दिखने लगा मार्केट यानी कि फॉल फिर से स्टार्ट कर दिया थर्ड वेव के लिए, तब आपका इधर से एक्चुअल एंट्री होना चाहिए था, जो हो सकता था 17,900 या 17,890 के करीब करीब। तो हमारा टारगेट ये 161% का जो लेवल है 17,778, तो इधर तक मे बी मार्केट जाएगा। बट क्या इधर तक मार्केट शार्पली चला जाएगा? नॉर्मली मार्केट जो करते हैं शार्पली ना जाकर थोड़ा धीरे धीरे जाते हैं। इसको मैंने ब्लैक कलर से चेंज कर दिया। तो इधर जो है मार्केट ने क्या किया, 17,778 की तरफ ही जा रहे हैं, बट इधर मार्केट ने क्या करना स्टार्ट कर दिए हैं, मार्केट ने इधर I think आपको क्लियरली दिख रहा होगा kind of an ending diagonal pattern एक बना चुके हैं। तो मार्केट इधर तक जो भी बना चुके हैं, ये वन है, ये टू है, ये 161 का लेवल होगा हमारा थर्ड, और उसके बाद ये जो फोर्थ वेव होते हैं ये 38% ही रिट्रेस करते हैं मोटा मोटा, ये होते हैं फोर्थ वेव का स्टैंडर्ड रिट्रेसमेंट। तो ये फोर्थ वेव के लिए मार्केट थोड़ा अप साइड पे जाएगा, एंड then fifth wave जो होगा वो जीरो से थ्री का 0.618 ही होते हैं वेव फाइव का एक अच्छा खासा टारगेट। तो उस हिसाब से ही मार्केट जाएगा और कुछ नहीं। तो चलिए इसको मैं देखते हैं कि मार्केट अभी फोर्थ वेव के लिए कौन सी दिशा पे जा रहा होगा। तो अगर हम जीरो से ये थ्री का ले लेंगे तो इसका 38% के करीब करीब ही होना चाहिए था हमारा एक्चुअली फोर्थ वेव का टारगेट। ओके, तो इधर ये 38 को टच किया, kind of an A B C type का कुछ बनाया जो मुझे दिख रहे हैं, तो मुझे लग रहा है कि ये ए बी सी ही बनाया एंड then ये फोर्थ वेव कंप्लीट करने के बाद जो कि 38% का लेवल है, इधर से मार्केट दूसरी तरफ शार्पली घूम गया। ओके, और ये जो फिफ्थ वेव बना रहा होगा ऑब्वियसली फोर्थ के बाद फिफ्थ ही आएगा, तो उसका जो टारगेट होगा वो भी मैं दिखा देना चाहूँगा कि ये जीरो से ये जो थर्ड वेव है टिल फोर्थ वेव अगर हम ले लेंगे तो उसका 0.618 यानी कि 17,750 होगा हमारा एक अच्छा खासा टारगेट। तो चलिए देखते हैं कि एग्जैक्टली उधर टच करते हैं कि नहीं। तो मार्केट ने जो किया इधर से ये बार जो लो बनाया था 17,760 या 61 पे बनाया, यानी कि 10 पॉइंट से बस रह गया। तो इधर ये जो फाइव के अंदर पांच वेव है इसको अगर मैं मार्क करना चाहूँगा तो कैसे मार्क करूँगा कि ये जो है वन है, टू है, then ये थ्री, ये फोर एंड ये फाइव है, और इस थ्री के अंदर का जो पांच सब वेव होगा वो होगा one two three 4 5। तो ये जो है ये 1 2 3 4 5 हुआ है एंड then market ने इधर से अप साइड पे जाने का प्रयास कर रहे हैं। तो ये जो लो मार्केट ने बनाया ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट लो है और इसके नीचे जो अगर मार्केट जाएगा तो 17,700 होगा हमारा दूसरा एक रिवर्सल जोन, और उसके बाद मैं इमीडिएट एक रिवर्सल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। और इधर से मार्केट जो जाएगा तो ये बहुत ही अपसाइड पे जा सकते हैं अगर इस लो को होल्ड कर जाए तो। इवन 17,700 से भी अगर रिवर्सल लेगा तब भी बहुत ही अपसाइड पे मार्केट जा सकते हैं जो मुझे लग रहे हैं। तो ये आज पूरा दिन पे मार्केट ने किया और उसके बाद मार्केट को जो करना चाहिए था वो रिवर्सल लेगा, यानी कि थोड़ा छोटा मोटा एक राइज दिखाने का कोशिश कर रहे हैं। तो ये जो राइज है ये बहुत ही एक प्रेडिक्टेड है क्योंकि ये 1 2 3 4 5 डाउन साइड पे कंप्लीट करने के बाद राइज दिखा रहे हैं। और ये जो मूव है it looks more like 1 2 3 4 5, then ये kind of an A B C, then again ये ऊपर जाने का कोशिश कर रहे हैं। तो इस, इसलिए मैं बोल रहा हूँ इस लो को अगर होल्ड करेगा तो मैं भी ये 1 2 3 4 5 करके आप साइड जा सकते हैं और इस लो का नीचे फर्स्ट टारगेट होगा 17,700। तो अभी चलिए निफ्टी पे आज एक्सपायरी डे पे ऑप्शन का कौन सा स्ट्रेटेजी हमारे लिए बेस्ट हो सकता था, अगर हम किसी तरह फंस भी गए होते तो उधर से कैसे निकल सकते थे, चलिए वो देखते हैं। तो इधर पहली बात तो ये जो पिछले दिन का जो आयरन फ्लाई में दिखा रहा था, ये जो भी प्रॉफिट दे रहा था ये बुकेबल जगह पे है, क्योंकि आने वाले समय पे बजट है तो बजट के कारण विक्स राइज होगा और अगर विक्स राइज होगा यानी कि आईवी भी राइज होगा, ओवरऑल आईवी की बात बोलना चाहूँगा, तो ये जो इसका प्रॉफिट है ये डिक्रीज होने लगेगा। इसीलिए इस ट्रेड को बुक कर लेना ही मेरे लिए बेस्ट है। और इसके साथ साथ ये वाला जो भी मैंने दिखा था इसको अभी मैं धीरे धीरे पास लाना स्टार्ट करूंगा, बट आईवी राइज का खतरे के कारण मैं अभी इसको होल्ड कर रहा हूँ क्योंकि बजट के कारण एक हाइप तैयार होगा, इसलिए ये जो ट्रेड्स है इसको मैं अभी होल्ड कर रहा हूँ। जब मैं इस पर कुछ खास चेंज करूंगा मैं आप लोगों के साथ डिस्कशन कर लूंगा। तो इधर हम निफ्टी का 5 मिनट पे चले आए हैं। इधर मैं आप लोग को ये दिखाऊंगा कि आज निफ्टी पे आप कैसे ट्रेड कर सकते थे। देखिए इधर जो है ये एकदम वेरी बेसिक है, वेरी क्लियर होना चाहिए कि इधर से आप सपोज कि ये मार्केट अप साइड पे जा रहे हैं तो इसको अगर आप इधर से या इधर से कहीं पर भी आप पुट जो है पी साइड को आप सपोज की सेल किए होंगे, क्योंकि आज एक्सपायरी डे है तो ये अगर मार्केट इधर भी ऐसा ऐसा भी करेगा तब भी ये पुट जीरो हो जाएगा। इस हिसाब से अगर आपने सेल किए होंगे इस पुट साइड को तो क्या होगा, इधर से मार्केट जब घूम के आ रहे हैं तो आपको इस जगह पे एक लॉस दे रहा होगा अराउंड 10 पीएम के करीब करीब, राइट। तो इन सच सिनेरियो आप में से बहुत सारे लोग जो ऑप्शन बायर होते हैं वो अपना लॉस को बुक कर लेते हैं, but as a option seller मेरे पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। तो इधर से मेरे पास जो ऑप्शन है वो ये है कि मैं इस लॉस को बुक ना करके जहां से भी मैंने ये पुट सेल किया था अराउंड 17,900 के करीब करीब, तो इसके पास ही या फिर सेम स्ट्राइक पड़ी मैं 17,900 जो है इसका कॉल को भी मैं बेच दूंगा। और इससे क्या होगा, मार्केट जिस तरफ भी जा रहा है मार्केट को जाने दीजिए, कोई इशू नहीं। और ये जो पुट साइड है ना, ये पुट साइड पे मार्केट जाएगा तो कौन आपको प्रॉफिट देगा, ये जो कॉल सेल है ये आपको प्रॉफिट दे रहा होगा। अब मैटर ये है कि इधर आपको एक चीज करना है, वो ये है कि इसको दोनों को पकड़ के नहीं रखना है, क्योंकि पुट ऑलरेडी जब आपका लॉस देना स्टार्ट किया तब जाकर आपने कॉल को बेचे हैं, राइट। तो इसीलिए इस पुट को आप एक स्टॉप लॉस लगा देंगे। कितना स्टॉप लॉस होगा, वो उतना ही स्टॉप लॉस होगा जितना आपका ये कॉल दे सकते हैं। सपोज कि पुट जो है आपका टोटल लॉस दे रहा था, निफ्टी का 50 का लॉट है और आपका 20 रुपीस का यानी कि 20 पॉइंट का ये आपका लॉस दे रहा होगा पुट साइड से, यानी कि 1000 रुपीस का लॉट लॉस दे रहा होगा पर लॉट पुट साइड पे। तब आपने इस कॉल को बेचे हैं तो आप क्या करेंगे, तब सपोज की कॉल का जो प्रीमियम है वो सपोज की था 50 रुपीज। तो आपके पास एक ही काम जो आपको करना है वो ये है कि 50 रुपीज इंटू निफ्टी का 50 का लॉट है, तो ये मैक्सिमम आपको प्रॉफिट देगा 2500 का, इससे ज़्यादा का प्रॉफिट नहीं देगा। तो इधर आपको ऑलरेडी 1000 का लॉस हो रहे हैं, तो इधर आप मैक्सिमम कितने लॉस ले सकते हैं, अनदर 1500, राइट। तो मैक्सिमम इतना ही लॉस एक्स्ट्रा लेंगे, इससे ज़्यादा का लॉस आपको लेना नहीं है, दैट्स इट. इससे क्या होगा, आज मार्केट आप अगर पुट साइड पे फंस भी गए होंगे पुट सेल करके, तो क्या करेंगे, मार्केट जब उल्टी साइड से आपने सेम स्ट्राइक पे एक कॉल बेच दिया तो ये जो है ये एक स्ट्रेडल हो गया, एक अम्ब्रेला टाइप का। तो इसके बाद इधर आप उतना ही लॉस लेंगे जितना आप इस कॉल साइड से कमा सकते हैं। इससे आपका नो प्रॉफिट नो लॉस हो जाएगा, या फिर ये स्टॉप लॉस हिट भी कर गया तब तक मार्केट क्या करेगा, ये जो कॉल है ये आपको बहुत ही करीब करीब चला जाएगा नियर टू जीरो, राइट, क्योंकि ये डेल्टा मूव है प्लस ये थीटा डीके भी होगा आज, तो इसीलिए ये जो कॉल है ये आपको अच्छा खासा प्रॉफिट भी दे रहा होगा और दिन का आखिरी तक ये आपको अच्छा खासा प्रॉफिट भी दे गए होंगे, इवन इतना रिवर्सल के बाद भी। तो ये होता है हमारा स्ट्रेटेजी जिसको मैं बहुत ही कम रिस्क और हाई रिवार्डिंग या फिर नो लॉस स्ट्रेटेजी बोलता हूँ। आइदर ये हजार का लॉस जो है ये भी धीरे धीरे जीरो पे हो जाएगा प्लस कॉल का प्रॉफिट होगा, या फिर in any case put side से मार्केट रोकने का नाम ही नहीं ले रहा है तब भी मार्केट आपको अच्छा खासा ये लॉस देगा, जितना कॉल साइड उतना ही आपको प्रॉफिट देकर दिन का आखिरी तक आपको मेकअप कर देगा, दैट्स इट. तो ये जो है ये एक ऑप्शन सेलर का स्ट्रेटेजी आज के लिए होना चाहिए, तो जो मुझे लग रहे हैं, और ये मैं बस और बस इंटरडे के लिए दिखा रहा हूँ, ओके। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोगों को मेरा ये जो डिफरेंट स्ट्रेटेजीज है जो मैं डिस्कस करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि कैसे आप धीरे धीरे लॉस को भी प्रॉफिट पे या फिर no loss no profit scenario पे एग्जिट कर सकते थे। तो आप लोगों को अगर अच्छा लगा तो हमारा वीडियो को लाइक कीजिए, हमारा वीडियो पे कमेंट कीजिए और, और जो दोस्तों नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।